Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं FORENSIC TOXICOLOGY के 48 पार्ट पर, जहां पर हम जानने वाले हैं स्पीड बॉल क्या होती है एंड ब्राउन शुगर क्या होती है, इन दोनों के ही बारे में। ये दोनों ही टर्म आपके NET के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बेसिकली ये एक तरह के ड्रग ही होते हैं, तो इन्हीं के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें स्पीड बॉल के बारे में, सो स्पीड बॉल का जो अदर नेम होता है also known as power ball. Speed ball का अदर नेम होता है पावर बॉल, तो ये नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा जो स्पीड बॉल होता है एक तरह का मिक्सचर होता है स्टिमुलेंट एंड ओपियोइड्स का। सो स्टिमुलेंट के फॉर्मेट में यहाँ पर कोकेन लिया जाता है और ओपियोइड के फॉर्मेट में मॉर्फिन लिया जाता है। मॉर्फिन एक तरह का आपका ओपियम का एक्टिव प्रिंसिपल होता है। तो यहाँ पर जब इन दोनों को मिक्स किया जाता है तो उनके मिक्सचर से जो प्रोडक्ट बनता है वो आपका स्पीड बॉल कहलाता है, ठीक है। और इसका जो इंट्रोडक्शन होता है अपनी बॉडी में तो वो आपका इंट्रावेनसली लिया जाता है या फिर नेज़ल इंसफलेशन के द्वारा भी लिया जा सकता है। तो ये दोनों कुछ मेथड्स होते हैं। इंट्रावेनसली का मतलब होता है इंजेक्ट करना अपनी वेन के अंदर बाय यूजिंग इंजेक्शन, ठीक है। तो ये आपके, आपका जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है, बेसिक फॉर्मेशन होता है स्पीड बॉल का, वो यहाँ पर है कोकेन एंड मॉर्फिन का मिक्सचर। अब यहाँ पर आपका एक ओरिजिनल जो स्पीड बॉल का कॉम्बिनेशन होता है उसके लिए बेसिकली जो कोकेन हाइड्रोक्लोराइड को लिया जाता है और इसको मिक्स किया जाता है मॉर्फिन सल्फेट के साथ में। तो ये आपका ओरिजिनल स्पीड बॉल का कॉम्बिनेशन होता है जो कि आपका स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो इसको स्पीड बॉल बोला जाता था। तो अब यहाँ पर अगर हम मॉडर्न स्पीड बॉल्स की बात करें तो यहाँ पर कुछ फार्मास्यूटिकल ओपियोइड्स का यूज़ कर लिया जाता है, या फिर जो बेंजोडायज़ेपीन्स होती हैं या फिर जो बार्बिट्यूरेट्स होते हैं, इन सब में से किसी का भी यूज़ स्टिमुलेंट्स के साथ में किया जाता है। तो ये आपका मॉडर्न स्पीड बॉल का स्ट्रक्चर है और जो ओरिजिनल स्पीड बॉल का कॉम्बिनेशन होता है वो आपका कोकेन हाइड्रोक्लोराइड का मॉर्फिन सल्फेट के साथ में मिक्सचर होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्पीड बॉल, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके NET के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका ओरिजिनल कॉम्पोजिशन क्या है और इसका मॉडर्न कॉम्पोजिशन में क्या क्या यूज़ करता है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा उसका अदर नेम है पावर बॉल, वो भी आपके NET के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम आगे बात करें ब्राउन शुगर के बारे में, तो ब्राउन शुगर एक तरह से जब हमने हेरोइन वाला पार्ट किया था कि हेरोइन क्या होता है, तो वहाँ पर हमने देखा था जो मॉर्फिन रहता है उसका एसिटाइलेशन किया जाता है, उसके एसिटाइलेशन से जो प्रोडक्ट बनकर आता है जो कि वाइट पाउडरी सब्सटेंस होता है वो आपका हेरोइन कहलाता है। अब यहाँ पर अगर जो हेरोइन का फॉर्मेशन हो रहा है उस टाइम पर अगर उसका कलर जो है वाइट ना होकर के ब्राउन हो जाता है ड्यू टू उसमें कुछ किसी तरह की कोई भी क्वालिटी उसकी प्रॉपर अच्छी नहीं है मॉर्फिन की या कोई भी चीज़ हो सकती है, तो उसकी वजह से जो ब्राउन प्रोडक्ट निकल कर आता है जो कि कह सकते हैं एक जो क्वालिटी होती है हीरोइन की वो पुअर क्वालिटी होती है, तो उसकी वजह से उसका जो कलर रहता है वो वाइट ना होकर के ब्राउन हो जाता है। तो ये जो इन्फीरियर क्वालिटी का हीरोइन होता है, जो कि ब्राउन कलर का हीरोइन होता है, तो वो आपका ब्राउन शुगर कहलाता है, ठीक है। तो एक तरह से हम यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि जो हीरोइन होता है इसका अदर नेम हम ब्राउन शुगर कह सकते हैं। बस जो ब्राउन शुगर है वो हीरोइन की जो इन्फीरियर क्वालिटी है, जो पुअर क्वालिटी है, जो बैड क्वालिटी है, वो आपकी ब्राउन शुगर कहलाती है, ठीक है। बस इतना सही है, ये ब्राउन शुगर होता है। सो आई होप यहाँ तक आपको speed ball and brown sugar अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बाकी हीरोइन की डिटेल्स हमने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो में कर रखी है, पूरा डिटेलिंग बताई थी क्या क्या कैसे कैसे होता है, उसका टेस्ट भी बताया था, एग्जामिनेशन सब कुछ हमने डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। और ये वाला वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं और इसकी पीडीएफ के लिए आप हमें हमारे TELEGRAM CHANNEL पर ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक इंस्टा पर आपको बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है, आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं उसको। और BLOGGER पर बहुत सारे एमसीक्यूज़ अवेलेबल है जो कि आपके NET के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक बार विजिट ज़रूर से करिए, करके देखिएगा, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि आप उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.